हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं ब्रजेंद्र। एक बार फिर से आप सभी दोस्तों के लिए शिक्षण कौशल का अगला लेक्चर लेके मैं उपस्थित हुआ हूं। दोस्तों, लेक्चर शुरू करने से पहले मैं एक बार फिर से आप सभी दोस्तों का अपने यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज मैं आपको पढ़ाने वाला हूं शिक्षण कौशल का अंतिम पार्ट, जिसमें मैं आपको कक्षा कक्ष प्रबंध कौशल, क्लासरूम मैनेजमेंट स्किल के बारे में विस्तार से बताऊंगा। दोस्तों, इससे पहले के सभी शिक्षण कौशल की वीडियो अगर आपने देख लिया है तो बिल्कुल आपको इसको भी बहुत ही आसानी से आ, समझना होगा। जैसे कि बाकी सभी वीडियो को आपने देखा और उसकी नोट्स बनाई, वैसे इसको भी आपको करना है। ये शिक्षण कौशल का अंतिम वीडियो होगा। इस वीडियो के लास्ट में मैंने दस महत्वपूर्ण अति लघुत्तरीय प्रश्नों को शामिल किया है जो शिक्षण कौशल से संबंधित हैं। जितने भी शिक्षण कौशल अब तक पढ़ाए हैं उन सभी शिक्षण कौशल को मैंने वहाँ पे सामूहिक रूप से प्रश्न के रूप में दिया हुआ है, तो उन्हें भी आपको सॉल्व करना होगा। पहले मैं सिर्फ प्रश्न बताऊंगा और उसके बाद आप वीडियो को पॉज करके अपना आंसर खुद लिख लीजिएगा और उसी के कुछ सेकंड बाद मैं आपको आंसर भी इसी वीडियो में दे दूंगा इस अभ्यास कार्य का जो मैंने इसमें शामिल किया हुआ है। दोस्तों, आइए शुरू करते हैं आज का लेक्चर और हम बात करने वाले हैं शिक्षण कौशल के बारे में। तो हमारा आज का टॉपिक है कक्षा कक्ष प्रबंध कौशल, क्लासरूम मैनेजमेंट स्किल। दोस्तों, जैसा कि इसका नाम ही है कि क्लासरूम मैनेजमेंट स्किल, तो सामान्य सा जो एक अर्थ है, एक सामान्य जो इसका तात्पर्य है वो ये है कि क्लासरूम को कैसे बेहतर तरीके से मैनेज किया जाए, क्लासरूम का मैनेजमेंट कैसे बेहतर रखा जाए ताकि क्लास अनुशासित भी रहे और बहुत ही अच्छी तरह से बच्चों को अधिगम भी प्राप्त होता रहे। तो इसी का नाम है शिक्षण कौशल, कक्षा कक्ष प्रबंध कौशल। तो इसकी एक किताबी परिभाषा का उल्लेख मैंने यहाँ किया जो पढ़ने को मिल सकती है आपको कहीं ना कहीं। कक्षा कक्ष प्रबंध कौशल शिक्षक के ऐसे व्यवहार हैं जिनके द्वारा शिक्षक प्रभावशाली शिक्षण अधिगम प्रक्रिया हेतु उचित कक्षा कक्ष वातावरण, उचित कक्षा वातावरण उत्पन्न कर छात्रों के व्यवहार को नियंत्रित करता हुआ उनका ध्यान विषय वस्तु की ओर आकर्षित करता है तथा कक्षा के अंत तक उसे बनाए रखता है। तात्पर्य यह है कि इसके अंतर्गत जो शिक्षक होता है वो कक्षा के वातावरण को नियंत्रित करता है ताकि कोई बच्चा अनर्गल बात ना करे, अनावश्यक शोर शराबा ना हो, बच्चे जो है अनुशासित तरीके से बैठे और विषय वस्तु पर अपना ध्यान केंद्रित करें, ध्यान विषय वस्तु की ओर आकर्षित करें। अर्थात जो विषय वस्तु, जो टॉपिक, जो लेसन पढ़ाया जा रहा है उसकी तरफ बच्चों का ध्यान केंद्रित रहे और इस ध्यान केंद्रीकरण और छात्रों के अनुशासन का जो एक ये मैनेजमेंट है ये आप क्लास में बना रहे, शुरू से लेके अंत तक मन मेंटेन रहे, बरकरार रहे। इसी कौशल को कहते हैं क्लासरूम मैनेजमेंट कौशल। आप देखते होंगे कि कुछ शिक्षक होते हैं जो सिर्फ पढ़ने में मशगूल रहते हैं, वो बच्चों पे अनुशासन कायम नहीं कर पाते हैं, बच्चों को अनुशासित नहीं रख पाते हैं, तो उनका कक्षा कक्ष प्रबंध कौशल कमज़ोर होता है। और भाई बच्चों को शांत रखना तो हम स्टिक या फिर एक डर के माध्यम से भी उन्हें हम अनुशासित रखने से तात्पर्य मात्र उन्हें चुप रखना नहीं है, वो स्वतः ही उस चीज़ की वैल्यू को समझते हुए शांति बनाए रखें और विषय की तरफ वो अपने ध्यान को केंद्रित करने का प्रयास स्वयं करें। अगर ऐसा है तब कक्षा कक्ष प्रबंध कौशल काम कर रहा है और शिक्षक के अंदर कक्षा कक्ष को प्रबंध के कौशल को या फिर क्लासरूम मैनेजमेंट को संभालने की अच्छी स्किल आती है। तो यही इसका भावार्थ है कि हमारे अंदर क्लासरूम को मैनेज करने की क्षमता होनी चाहिए। बच्चे बहुत ही खुश मन से, बहुत ही ओपन माइंडेड हो करके आपकी क्लास को वो एक्सेप्ट करें और अनुशासित रहें और विषय के प्रति लगातार वो कनेक्टेड रहें। अगर ऐसा है तो आपका क्लासरूम मैनेजमेंट बेहतर है। अब भाई बहुत इजी सा कौशल था। अब इसके अंतर्गत कौन-कौन से घटक होंगे इनकी चर्चा करना बहुत ही सामान्य है। अब सबसे पहली बात, अधिगम रोचक बनाना। भाई अगर हमारा अधिगम पढ़ाने का मेथड, पढ़ाने का सिस्टम रोचक होगा, इंटरेस्टिंग होगा, आनंददायी होगा, तब बच्चों का ध्यान स्वतः ही विषय वस्तु की तरफ चला जाएगा, वो उसकी तरफ आकर्षित रहेंगे, ध्यान उनका केंद्रित रहेगा, उसके लिए बहुत ज़्यादा एफर्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अधिगम उद्देश्यपूर्ण बनाना, हमारा जो अधिगम है, जो हम टीचिंग कर रहे हैं, वो उद्देश्यपूर्ण होना चाहिए, उसका एक एम होना चाहिए। अगर आप उद्देश्यपूर्ण नहीं पढ़ाएंगे, नहीं उसका कोई टारगेट लेके चलेंगे, तो बच्चे भी कोऑपरेट नहीं करेंगे, वो अनियमित रूप से चीज़ों को पढ़ेंगे, भूल जाएंगे। उद्देश्य प्राप्ति के लिए प्रेरित करना, जिस उद्देश्य को आपने निर्धारित किया है उसे हासिल करने के लिए हमें बच्चों को लगातार मोटिवेट करना होगा, उन्हें प्रेरित करते रहना होगा ताकि वो उस लक्ष्य की प्राप्ति तक जा सकें। ये भी इसका एक महत्वपूर्ण घटक है। छात्र शिक्षक अंतःक्रिया को प्रोत्साहन देना। अब भाई आप क्लास को अनुशासित रखने के लिए ये भी कर सकते हैं कि बच्चों को बीच-बीच में खड़ा करके उनसे पूछा जाए या फिर बच्चों को स्वतः ही श्यामपट्ट पर, ब्लैक बोर्ड पर भेजा जाए ताकि वो अपनी बात को ब्लैक बोर्ड पे व्यक्त कर सकें। तो ये शिक्षक अंतः छात्र शिक्षक अंतःक्रिया का ही हिस्सा है। इसके माध्यम से हम बच्चों को प्रोत्साहित कर सकते हैं और क्लास के मैनेजमेंट को भी अच्छे से संभाल सकते हैं। अनुशासनहीनता पर नियंत्रण रखना, ये तो सबसे कॉमन फैक्ट है। इस कौशल का सबसे महत्वपूर्ण जो एक घटक है वो अनुशासनहीनता पर नियंत्रण रखना अथवा अनुशासन को बनाए रखना। और वांछित व्यवहारों का पुनर्बलन, जिन व्यवहारों की हमें ज़्यादा उनसे अपेक्षा है, जिन व्यवहारों को हम अधिक से अधिक क्लासरूम में देखना चाहते हैं, वैसे व्यवहार को हमें पुनर्बलन के द्वारा उनके अंदर उत्पन्न करना चाहिए। यानी कि शांत रहने का व्यवहार, शालीन रहने का व्यवहार और क्लास में अनुशासित रहने का व्यवहार, इन सभी व्यवहारों को हमें पुनर्बलन के द्वारा बच्चों के अंदर समाहित करना होगा। अगर ऐसा हम कर पा रहे हैं तो हमारा शिक्षण कौशल का ये कक्षा कक्ष प्रबंध कौशल बहुत ही अच्छा होगा और हम क्लास को अच्छे से मैनेज कर पाएंगे। और अगर क्लास हमारी मैनेज नहीं है, अगर हमारा क्लासरूम मैनेजमेंट वीक है, तो हम शिक्षण को बेहतर तरीके से प्रेजेंट नहीं कर पाएंगे। प्रेजेंट हम कर पाएंगे तो बच्चे उसको अच्छे से एक्सेप्ट नहीं कर पाएंगे। तो बस इतना ही इस कौशल में आपको जानना था। दोस्तों, शिक्षण कौशल के पार्ट में मैंने आपको आठ शिक्षण कौशल का जो है स्पष्टीकरण दिया हुआ है, जिसमें से मैं आपको रिमाइंड कराऊं तो फ्लैशबैक में ले चलो तो पहले नंबर पे मैंने आपको खोजक प्रश्न कौशल बताया था, उसके बाद फिर प्रस्तावनात्मक कौशल बताया था और पुनर्बलन कौशल बताया था, उद्दीपन अनु उद्दीपन परिवर्तन कौशल बताया है, दृष्टांत कौशल, स्पष्टीकरण कौशल, श्यामपट्ट लेखन कौशल और दृष्टांत कौशल। तो इस तरह से आठ कौशल मैंने आपको पढ़ाया है। उन आठ कौशलों से संबंधित प्रश्न आ सकते हैं। तो आइए कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों पे एक नज़र डालते हैं जो शिक्षण कौशल से संबंधित हैं। इनका उत्तर आपको स्वतः लिखना होगा। पहले हमारी ये गुजारिश है कि आप पूरे क्वेश्चन को देख करके वीडियो पॉज करके इनको नोट कर सकते हैं और इनका आंसर आप खुद लिख लीजिएगा। उसके बाद मेरे द्वारा बताए गए आंसर को आप टैली कराइएगा ताकि आपको ये पता चल सके कि कितना आपने शिक्षण कौशल में तैयार किया हुआ है। तो आइए शुरू करते हैं।
दोस्तों, आपके सामने प्रश्न नज़र आ रहे होंगे, आप वीडियो को पॉज कर सकते हैं। मैं हालांकि क्वेश्चन पढ़ता जा रहा हूं, आप चाहे तो नोट कर सकते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा है, डॉक्टर वी के पासी ने कितने शिक्षण कौशलों का उल्लेख किया है? दूसरा क्वेश्चन है, शिक्षण कौशल को पहचानने की किस एक शिक्षण कौशल को पहचानने की किसी एक विधि का उल्लेख कीजिए। शिक्षण कौशल की एक विशेषता बताइए। संकेत देना किस शिक्षण कौशल का घटक है? अधिक सटीक उत्तर पाने के लिए एक ही प्रश्न को अलग-अलग छात्रों से कई बार पूछा जाना क्या कहलाता है? यदि छात्र किसी प्रश्न का उत्तर आंशिक रूप से दें तो किस घटक का प्रयोग यथोचित होता है? नए पाठ की शुरुआत के समय किस शिक्षण कौशल का प्रयोग किया जाना चाहिए? नए पाठ की शुरुआत के समय किस शिक्षण कौशल का प्रयोग किया जाना चाहिए? श्यामपट्ट लेखन कौशल के एक घटक का उल्लेख कीजिए। नंबर नाइन है, स्पष्टीकरण कौशल को किस अन्य नाम से जाना जाता है? और नंबर टेन है, शरीर संचालन किस शिक्षण कौशल का प्रमुख घटक है? दोस्तों, ये दस क्वेश्चन है, इन दस क्वेश्चन का आंसर आप लिख लीजिए और मैं आपको अभी जस्ट इसका आंसर दे रहा हूँ, लेकिन उससे पहले आप लिख करके और चेक करिएगा कि कितने मार्क्स आपको दस में से मिलते हैं और अपने आप को चेक करिए। तो आप वीडियो पॉज कर सकते हैं। दोस्तों, I hope आपने आंसर लिख लिया होगा और मैंने भी यहाँ पे आंसर दे दिया है, तो आप फटाफट मैच कर सकते हैं और देखिए आपके कितने आंसर सही हुए हैं। पहले का आंसर है डॉक्टर वी के पासी ने कितने शिक्षण कौशलों का उल्लेख किया, तो इसका आंसर है तेरह। शिक्षण कौशल को पहचानने की किसी एक विधि का उल्लेख कीजिए। शिक्षण कार्य अवलोकन विधि, साक्षात्कार विधि, इस तरह की दो तीन विधियों का मैंने उल्लेख किया था। पहला ही आपका है। शिक्षण कौशल की एक विशेषता बताइए। शिक्षण क्रिया को प्रभावी प्रभावशाली बनाना, शिक्षण क्रिया को प्रभावशाली बनाना ये इसका एक उद्देश्य है। और संकेत देना कि शिक्षण कौशल का घटक है। खोजक प्रश्न कौशल, प्रोबिक क्वेश्चन जो मेथड था आपका, खोजक प्रश्न कौशल का है ये, प्रॉम्प्टिंग जिसको कहते हैं संकेत देना। अधिक सटीक उत्तर पाने के लिए एक ही प्रश्न को अलग-अलग छात्रों से कई बार पूछा जाना क्या कहलाता है? पुनः प्रेषण कहते हैं, रीडायरेक्शन इसको आपको बताया गया था। यदि किसी छात्र यदि छात्र किसी प्रश्न का उत्तर आंशिक रूप से दे तो किस घटक का प्रयोग करना चाहिए? विस्तृत सूचना प्राप्ति, सीकिंग फर्दर इंफॉर्मेशन जो कंपोनेंट था उसका प्रयोग करना चाहिए। नए पाठ की शुरुआत के समय किस प्रशिक्षण किस शिक्षण कौशल का प्रयोग किया जाना चाहिए? प्रस्तावनात्मक कौशल का प्रयोग किया जाना चाहिए। श्यामपट्ट लेखन के एक घटक का उल्लेख कीजिए। अक्षरों की स्पष्टता, अक्षरों का स्वच्छ होना, श्यामपट्ट का साफ होना, यही सब इसके घटक होते हैं। स्पष्टीकरण कौशल को किस अन्य नाम से जाना जाता है? यह है व्याख्या कौशल। जी हम लास्ट क्वेश्चन है, शरीर संचालन किस शिक्षण कौशल का प्रमुख घटक है? उद्दीपन परिवर्तन कौशल।
तो ये थे आपके दस शिक्षण कौशल संबंधी प्रश्न और इनके उत्तर। I hope आपने इनको अच्छे से किया होगा और आपके मार्क्स बेहतर होंगे। आप मार्क्स को कमेंट करके बता भी सकते हैं कि आपने कितना अचीव किया। दोस्तों, ये मैंने शिक्षण कौशल को टॉपिक समाप्त किया। इसी तरह मैं आगे के जो महत्वपूर्ण टॉपिक है उनको कवर कराऊंगा। और कुछ दोस्तों की शिकायत रहती है कि कोई टॉपिक चलता है तो अधूरा छोड़ दिया जाता है, ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों। जितने भी टॉपिक मैं कंटिन्यू कर रहा हूँ सबको मैं पूरा कराऊंगा। बस थोड़ा सा आपके पेशेंस की ज़रूरत है, थोड़ा सा धैर्य रखिए और मैं एग्ज़ाम से पहले सभी टॉपिक कवर करा दूंगा। तो अगर ट्रस्ट है तो प्लीज़ आप कंटिन्यू चीज़ों को रखते चलिए और इनको नोट्स में बनाते चलिए और रिवीजन करते रहिए, बहुत अच्छे से आपका कोर्स पूरा हो जाएगा। दोस्तों फिर से गुजारिश है कि अभी तक अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक भी कर दीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों से शेयर करना ना भूलिए। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।